प्रथम योगात्मक आकलन कक्षा आठवीं विषय गणित का। देखिए तीन नंबर को आपका पेपर था, तो यहाँ पे आपके टोटल इसमें तीस क्वेश्चन थे, 90 मिनट का पूरा पेपर था। तो आज के इस वीडियो में आपको RKSMBK SA-1 class eight math paper का आंसर के यानी उत्तर कुंजी बताने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं इनके सभी के आंसर। तो देखिए इनके आपके जो पेपर था ओसीआर पत्रक पर जो है आपको चिन्ह लगाकर इसके उत्तर देने थे। पहला क्वेश्चन दिया गया था, संख्या आठ सात दो चार पाँच में सात का स्थानीय मान क्या होता है। इसके साथ देखिए अगर मैं इसके आंसर की बात करूं तो आपको इसका आंसर देखिए सात का आपका जो स्थानीय मान था आपका सात हज़ार था, तो बी नंबर इसमें करेक्ट आंसर था। सेकंड देखिए निम्नलिखित में से कौन सी संख्या एक परिमेय संख्या नहीं है। तो देखिए इसमें आपको जो है यहाँ पे एक बटे जीरो ये आपका परिमेय संख्या नहीं था। इसके बाद देखिए क्वेश्चन तीसरा था, भिन्न नौ सही तीन बटे चार का दशमलव रूप क्या होगा। तो देखिए नौ तो आपका पूरा पूरा है और तीन बटे चार का जो आपका देखिए यहाँ पे आपका भिन्न मान होता है, भाग देंगे तो जीरो पॉइंट सेवन फाइव आता है, यानी तीन में आपका जुड़, देखिए नौ में आपका जुड़ जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव, तो आपका nine point seven seven five इसका आंसर होगा, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन था आपका चौथा। चौथा क्वेश्चन में निम्नलिखित में से ऐसा पूर्णांक युग्म बताइए जो आपका माइनस तीन इसका योग हो जाए। देखिए इसे जोड़ेंगे तो आपका माइनस वन आएगा, इसे जोड़ेंगे तो आपका प्लस वन आएगा, इसको जोड़ेंगे तो माइनस फाइव आएगा और इसे जोड़ेंगे तो आपका यहाँ पे माइनस थ्री आएगा। तो आपको द आंसर इसमें लगाना था। इसके बाद क्वेश्चन देखिए पांचवा था, एक केक ज्योति को पाँच बटे आठ भाग मिला, राजू को दो बटे आठ, दोनों को जोड़ेंगे तो पाँच दो सात, सात बटे आठ होगा। अब इसमें देखिए एक में से घटाना है तो एक में से घटाएंगे तो आठ एक कम एक माइनस सात बटे आपका आठ। देखिए आठ में सात जाएगा तो एक बटा आठ, यानी आप यदि आंसर जो है सा नंबर आपने लगाया है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। वीडियो अच्छी लगे, मेहनत अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, दिए गए विकल्पों में से चालीस परसेंट भाग कौन सा है। तो देखिए हम अगर सौ परसेंट मानेंगे तो यहाँ पे जो है आपका देखिए ये आपका एक दो तीन चार पाँच, अब देखिए पाँच यानी एक भाग आपका जो है बीस परसेंट है, तो यहाँ पे पाँच भाग आपका सौ परसेंट होगा, तो चालीस परसेंट आपका यहाँ पे ये वाला भाग कहलाएगा छायांकित, ठीक है। चलिए सातवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कोण पूरक कोण के बराबर है। तो देखिए आपका जो पूरक कोण होता है पैंतालीस डिग्री के बराबर होता है, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए यहाँ पे दी गई आकृति में कोण वन का शीर्षाभिमुख क्या है। तो देखिए आपका जो शीर्षाभिमुख होता है एक के अपोजिट आपका यहाँ पे तीन है, तो यहीं पे आपको आंसर जो है कोण आपको तीन करना है। क्वेश्चन आपका इसमें था आठवां, दी गई आकृति के आठवां हो गया ना। नवा देखिए यहाँ पे लिखा है चित्र के आधार पर कोण एक के संपूरक युग्म क्या होगा। तो कोण एक के देखिए यहाँ पे आपका कोण एक है, इसका जो आपका जो है संपूरक युग्म जो आपका होगा यहाँ पे आपका दो होगा, जिससे आपका 180 डिग्री बन जाए। अब देखिए क्वेश्चन आपका दसवां दिया है, अंकों की पुनरावृत्ति बिना छः सात पाँच शून्य दो में आठ से बनने वाली और सबसे बड़ी संख्या छः अंकों की बताना है। तो इसमें देखिए आठ सात छः पाँच दो शून्य, इसमें आपका हो जाएगा सबसे बड़ा तो आपको देखिए आठ होगा, इसके बाद आपका सात, फिर आपका छः, फिर पाँच, फिर दो और शून्य। इस प्रकार से आंसर आपको यहाँ पे करना था। देखिए कौन सा ऑप्शन है, यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा सतासी पैंसठ बीस, द नंबर आपको इसमें करेक्ट आंसर लगाना था। इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका ग्यारहवा था, निम्नलिखित में से कौन सा छोटा तीन बटे नौ से छोटा भिन्न है, तो आपका एक बटा चार इसका आंसर होगा। क्वेश्चन देखिए बारहवा, दशमलव संख्या तीन सौ छप्पन दशमलव बहत्तर में सात का स्थानीय मान, सात का जो आपका स्थानीय मान था देखिए यहाँ पे आपका अगर नॉर्मली पूछता तो सत्तर होता, लेकिन आपको इसमें पॉइंट लगा है। अब पॉइंट लगा है मतलब आपका देखिए बटे इसमें कितना पड़-, करना पड़ेगा, एक हज़ार एक जीरो कट जाएगा, यानी आपका साठ बटे सात बटे दस यहाँ पे आंसर आएगा। इसके बाद क्वेश्चन देखिए थर्टीन नंबर, भिन्न दो बटे सात और पाँच बटे सात का योगफल क्या है, तो पाँच दो देखिए आपका सात आएगा, बटे में आपका सात है तो आपका एक आ जाएगा, तो एक आंसर आ नंबर सही है। क्वेश्चन देखिए चौदह दशमलव जीरो पॉइंट सेवन और गुणे जीरो पॉइंट फाइव का मान क्या होगा, तो सात पना पैंतीस और दो अंक बाद आपको इसमें दशमलव लगा देना है। इसके बाद क्वेश्चन देखिए पंद्रहवा, हिताक्ष के पास पचास पॉइंट पचास रुपये है, जिनमें से देखिए साढ़े दस रुपये खिलौने खरीद लेता है, शेष बचे में से पाँच की दर से वह कितनी पेंसिल खरीद पाएगा, तो उत्तर द नंबर आठ करना है। क्वेश्चन देखिए सोलहवा, संख्या छः सात दो और यहाँ पे नौ के रिक्त स्थान में कौन सा अंक आएगा, तो देखिए आपको सिंपल तरीके से जो आपका यहाँ पे आंसर जो आपका हो जाएगा देखिए, ताकि वह नौ से पूर्णतः विभाजित हो वो तभी होगा या तो उसका संख्या जो है नौ से कट जाए, है ना। तो आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा कि भाई सात दो नौ आपको इसमें निकल जाएगा और सात दो नौ और तीन, तो इसमें देखिए अगर आप तीन कर देंगे तो आपको उत्तर आपको मिल जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन देखिए सत्रहवां, निम्नलिखित में से कौन सा नब्बे का गुणनखंड नहीं है, तो देखिए आपका बीस जो है नब्बे का गुणनखंड बिल्कुल नहीं है, पैंतालीस दूनी नब्बे कट जाएगा, तीस तिहाई नब्बे, पंद्रह पंद्रह छक्का नब्बे, तो बाकी आपका बीस का भाग नहीं जाएगा। अठारहवां संख्या पच्चीस और पैंतालीस का देखिए लघुत्तम समावर्त क्या है, तो इनका आप एलसीएम निकालेंगे तो दो सौ पच्चीस निकल कर आ जाएगा। क्वेश्चन देखिए उन्नीसवां दिया है, आयत में तीन सेंटीमीटर वर्ग का काटा गया है, पहले की आकृति और बाद की आकृति के परिमाप में कितना अंतर होगा, तो यहाँ पे उत्तर देखिए इसमें अट्ठाईस सेंटीमीटर इसमें उत्तर था, ठीक है, इस प्रकार करना है। और इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका जो दिया गया था, अगला देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे था बीसवा, एक आयताकार फोटो फ्रेम जिसकी लंबाई छत्तीस सेंटीमीटर चौड़ाई चौबीस सेंटीमीटर है, तो फोटो फ्रेम में लगने वाले फोटो का क्षेत्रफल क्या होगा? तो आठ सौ चौंसठ वर्ग सेंटीमीटर आपको उत्तर करना था। इक्कीसवां, एक आयत वर्ग का क्षेत्रफल समान है, वर्ग की भुजा तीस मीटर है और आयत की लंबाई पैंतालीस मीटर है, तो आयत की चौड़ाई क्या होगी? तो देखिए सिंपल सा आपका आंसर होगा इसमें, जब आपका इसमें लंबाई क्या है पैंतालीस है, है ना, और वर्ग देखिए यहाँ पे आयत की बात कर रहा है कि इसका आपका देखिए ये बड़ा वाला आपका पैंतालीस है और इसमें जो है चौड़ाई कितनी होगी, तो चौड़ाई आपका क्या हो जाएगा इसमें आपका 20 मीटर हो जाएगा। और इसके बाद देखिए नरेश ने बाजार से पंद्रह हज़ार पचास रुपये कंप्यूटर खरीदा, उस दुकान वाले को पाँच सौ रुपये के अट्ठाईस नोट और दो सौ रुपये के छः नोट दिए, तो कितने रुपए लौटाने पड़े? तो देखिए सिंपल सी बात है, उसको जो है ना यहाँ पे अट्ठाईस नोट देखिए पाँच सौ के तो अट्ठाईस नोट दे दिए, तो पच देखिए पाँच सौ गुणे यहाँ पे अट्ठाईस करेंगे तो इसका कितना होगा, इसका आपका हो जाएगा देखिए बारह हज़ार तो आपका ये हो गया। और इसी के साथ देखिए उसने दो सौ रुपये कितने दिए आपके, यहाँ पे दिए उसने छः नोट, तो आपका बारह हज़ार वो हो गया और छः नोट आप कितने हो गए देखिए दो सौ रुपये के, तो आपका देखिए ये भी आप कितना हो जाएगा आपका बारह सौ हो जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पे आपका डेढ़ सौ रुपये ज़्यादा हो जाएगा, तो उसे डेढ़ सौ रुपये लौटाने पड़ेंगे। तेईसवां क्वेश्चन, एक साइकिल का मूल्य देखिए पैंतीस सौ पच्चीस है, तो पैंतालीस साइकिल का मूल्य क्या होगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो इसमें देखिए मल्टीप्लाई करने पर आपको जो है इतना आंसर आपको मिल जाएगा। ठीक है, क्या लिखा है इसमें देखिए इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार हज़ार लाख, एक लाख अंठावन हज़ार छः सौ पच्चीस, ये किसमें दिया गया है आपका स नंबर पर। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका चौबीसवां आता है, एक किसान ने छः सौ छियालीस संतरे के पेड़ खरीदे, प्रत्येक पंक्ति में चौबीस पेड़ लगाना है, तो बताइए कितनी पंक्तियों में पेड़ लगा पाएगा। तो देखिए चौबीस गुणे चौबीस करेंगे तो पाँच सौ छिहत्तर आपका होगा, यानी कि आपको देखिए इस प्रकार से आपको जो उत्तर है आपको यहाँ पे ये मिल जाए। क्वेश्चन नंबर कौन सा था देखिए आपका क्वेश्चन नंबर यहाँ पे चौबीस, तो चौबीस का आंसर देखिए यहाँ पे आपको जो है इस प्रकार से आपको आंसर जो है कर देना है। ठीक है, चलिए तो आपको इसमें उत्तर जो है चौबीस और छब्बीस ब नंबर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए पच्चीसवां, एक तरबूज का वजन चार किलो दो सौ पचास ग्राम है, तो ग्राम इकाई को कैसे लिखेंगे? तो इसका जो आपका आंसर है देखिए यहाँ पे आपका हो जाएगा बयालीस पचास ग्राम। ठीक है, क्योंकि देखिए यहाँ पे आपका सिंपल सी बात है, चार किलो का आपका चार हज़ार ग्राम हो जाएगा। अब दो सौ पचास ग्राम इसको और जोड़ दीजिए तो चार हज़ार दो सौ पचास ग्राम होगा। इसके बाद छब्बीसवां देखिए हल कीजिए पंद्रह घंटे पंद्रह मिनट और आठ घंटे बयालीस मिनट। तो आप जब इसे हल करेंगे तो आपको इसका देखिए यहाँ पे आंसर जो क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप इसमें माइनस करना है, तो पंद्रह में आठ करेंगे देखिए तो आपका इसमें होता तो आठ सात पंद्रह है, सात घंटे, लेकिन यहाँ पे देखिए पंद्रह मिनट आपका और है, तो आपका घटेगा बयालीस में पंद्रह तो तैंतीस हो जाएगा, तो सात आपका सात का न होकर छः घंटे तैंतीस मिनट आपका उत्तर आएगा। सत्ताईसवां दी गई घड़ी में दर्शाएं कि एक घंटा तीस मिनट के बाद कौन सा आपका समय होगा। तो देखिए यहाँ पे आपका सिंपल सा है, आप जब इसे हल करेंगे तो आपको एक तीस में देखिए पैंतालीस आपको माइनस करेंगे तो आठ बजकर पैंतालीस मिनट इसमें आपको देखिए उत्तर मिल जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन अट्ठाईसवां संख्या पैटर्न आपको बताना है आगे क्या होगा। तो चौंसठ का दूना एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस का दूना दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन का दूना आपका पाँच सौ बारह होता है। तो आपको वन नंबर आंसर करना है। उनतीसवां आपका दिया है देखिए क्वेश्चन, आंकड़े के आधार पर कक्षा की उपस्थिति दंड आलेख द्वारा गलत आपकी दर्शाई गई है उसे बताना है। तो अगर आप इसमें देखेंगे तो कक्षा छः में देखिए यहाँ पे आपका गलत दर्शाया गया है क्योंकि इसमें आपका पंद्रह दिया गया है, लेकिन आपको देखिए दस, दस के बाद आपका यहाँ तक होना चाहिए इसको, लेकिन आपका ये कम है इसलिए आपका ये गलत होगा, बाकी आपके सब सही है। देखिए आठ में बीस है तो आठ का देखिए बीस तक गया हुआ है, नौ का पच्चीस है तो आपका इसके बीच में गया है, और सात का पंद्रह है तो देखिए आपका ये दस के बाद पंद्रह आपका हो रहा है। इस प्रकार आंसर करना है। लास्ट देखिए विद्यालय में आने के लिए विद्यार्थी जिस साधन का उपयोग करते हैं आंकड़े इस चार्ट में प्रदर्शित कीजिए। तो आपको इसमें देखिए जिसका अंतर आपका उन्नीस हो, तो आप इसमें देख सकते हैं सिंपल सा आपको इसमें आंसर ये देखने को मिल जाएगा कि किन दो साधनों का अंतर आपका उन्नीस है। तो देखिए यहाँ पे पहले हम देखते हैं साइकिल और बस। साइकिल कितना दिया है, देखिए साइकिल आपका बत्तीस है, तो बत्तीस में बस कितना दिया है, बस आपका दस दिया है, तो इसका तो आपका देखिए है नहीं है क्योंकि आपका इसमें बाईस आ रहा है। अब आंसर देखिए बस और ऑटो का, बस कितना है, बस आपका इसमें है दस और माइनस करेंगे ऑटो, ऑटो कितना है आठ है, तो इसका देखिए दो आ रहा है तो ये भी नहीं होगा। रिक्शा और ऑटो को देखते हैं, रिक्शा में सत्ताईस है, सत्ताईस में माइनस क्या करेंगे यहाँ पे ऑटो को, तो ऑटो को आठ माइनस करेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा नौ आठ सत्रह, ये भी आपका देखिए उन्नीस आ रहा है, ये भी नहीं है, हाँ बिल्कुल आपका देखिए उन्नीस आ गया ना, यही तो आपका उत्तर है। तो आपको इसमें रिक्ता, रिक्शा और ऑटो आंसर आपका हो जाएगा। इस प्रकार देखिए सभी क्वेश्चन के आंसर दे दिए हैं। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करिए, साथ में आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है जिससे आपको आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे।